ओम शांति। 14 मई 2022 की साकार मुरली से Homework. Aaj ki Murli se हम स्वमान लेंगे, मैं सूर्यवंशी हूँ। सूर्यवंशी अर्थात संपूर्णता की मूर्ति, सर्व खजानों से संपन्न। इसके लिए विजन बनाएंगे। ज्ञान के दर्पण में मैं आत्मा अपने संपूर्ण स्वरूप का दर्शन करती हूँ। स्वयं बाप दादा मुझे वतन में ज्ञान का तीसरा नेत्र देकर मेरे संपूर्ण स्वरूप का दर्शन करा रहे हैं। स्वयं को मैं विष्णु चतुर्भुज के स्वरूप में देखती हूँ। सिर पर रतन जड़ित ताज और मस्तक में गुणों की मणि, जिसका गुणों का प्रकाश सिर के पीछे लाइट का हेलो बना रहा है, और देवताई ड्रेस, चेहरे पर संतुष्टता की चमक, नैनों में रूहानियत का नूर और होंठों पर संपन्नता की मुस्कान। तो इस तरह अपने संपूर्ण स्वरूप का आज स्वयं भी दर्शन करेंगे और इस स्वरूप में स्थित होकर जब हम कर्म करेंगे तो दूसरों को भी साक्षात्कार कराएंगे। तो हर कर्म में विजयी रहेंगे और निर्विघ्न रहेंगे। Aaj ki Murli se धारणा के लिए पॉइंट लेंगे। बाबा ने कहा, सूर्यवंशी घराने में ऊंच पद पाना है तो पूरा पुरुषार्थ करो। पूरा पुरुषार्थ करो अर्थात संपूर्ण बनो तो तुम विष्णु की माला का दाना बन जाएंगे। तो सूर्यवंशी की विशेषताओं का आज हम चिंतन में चिंतन करेंगे। सारा दिन कर्म करते हुए सूर्यवंशी सदाई विजयी होते हैं, निश्चय बुद्धि होते हैं और सूर्यवंशी निरंतर योगी होते हैं, निर्विघ्न रहते हैं। तो ये विशेषताएं आज की मुरली में बाबा ने कहा कि सूर्यवंशी बाप समान सेवाधारी भी होते हैं। तो इसके लिए आज हम पुरुषार्थ करेंगे कि बाप समान या बाप की याद में रहकर सेवा करनी है और बाप की याद में रहकर पवित्र रहना है। तो इसके लिए आज हम विशेष अटेंशन देंगे। चलते फिरते उठते बैठते बाबा की निरंतर याद मुझे कितनी रहती है, और जैसे हम निरंतर याद में रहते हैं, जो आत्मा संपर्क में आती है तो बाबा को याद करके हम उस आत्मा के लिए संकल्प करेंगे कि बाबा ये देवता कुल की आत्मा है, इस आत्मा के ऊपर आप भी दया करो, इसकी बुद्धि का ताला खोलो तो बाबा भी याद रहेगा और सेवा भी हो जाएगी। दूसरी विधि बताई कि स्वदर्शन चक्रधारी बनो। स्वदर्शन चक्रधारी बनेंगे तो बाबा ने कहा तुम भविष्य में ऊंच पद पाएंगे। तो बनना भी है और बनाना भी है। स्वयं का दर्शन करना है कि हम आत्माएं सतयुग में सर्वगुण संपन्न थी, सोलह कला संपूर्ण थी, संपूर्ण निर्विकारी थी, डबल अहिंसक थी। तो इन गुणों का चिंतन करते करते इनका स्वरूप बनते जाना है। तो दूसरी आत्माओं को समझाना है कि तुम्हें भी क्षीर सागर में जाना है तो पवित्रता की प्रतिज्ञा करो। हम ही देवता थे, हम ही देवता बनने का अभी पुरुषार्थ करते हैं। फिर संगठन में बैठकर अगर हम योग करेंगे तो सबको सुख शांति की वाइब्रेशंस मिलेगी। तो ये भी एक तरह से स्व की और दूसरों की सेवा हो जाती है। दूसरा है कि हमें बाप को फॉलो करना है कि हम शिव शिववंशी है, ब्रह्मा मुख वंशावली हैं। शिववंशी हैं तो हम मर्सी बाप समान मर्सीफुल, नॉलेजफुल, प्यार में फुल, नॉलेज में फुल और पवित्रता में फुल बनना है। तो याद रखना है कि ब्राह्मण बच्चे आपस में भाई बहन है तो प्यार से रहना है, एक दूसरे को दुख नहीं देना है, तो श्रीमत पर चलना है। तो इन बातों को धारणा में लाते हुए हम सूर्यवंशी घराने में ऊंच पद पा सकते हैं। ओम शांति।